पूर्वी लद्दाख में LAC पर सीमा विवाद से जुड़ी दो जगहों पर अप्रैल 2020 की स्थिति बहाल होने जा रही है। यह है Depsang और डेमचोक, जहां दोनों देशों की सेनाओं के पीछे हटने का काम 80 से 90 फीसदी पूरा हो चुका है। रूस के कजान में ब्रिक्स सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने के बीच बातचीत हुई और उसके बाद दोनों देशों की सेनाओं के बीच तनातनी कम हुई है और दोनों ही ओर से अप्रैल 2020 से पहले की स्थिति बनाने के लिए कदम उठाए गए हैं। सूत्रों के मुताबिक भारत और चीन की सेनाएं पीछे हट रही हैं, लेकिन इस पूरे काम की करीबी से निगरानी भी हो रही है और दोनों देशों के जवानों के बीच किसी तरह की गलतफहमी आगे ना हो, इसके लिए गश्त पर निकलने से पहले वो एक दूसरे पक्ष को इसकी जानकारी देंगे। और इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी राजीव रंजन जुड़ गए हैं। राजीव, ये दोनों देशों के रिश्तों के लिए बेहद अहम है। चार साल से जो तनाव दोनों देशों के बीच देखा गया, आखिर आखिरकार वो खत्म होता नजर आ रहा है।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। भारत का शुरू से स्टैंड रहा है। करीब साढ़े चार साल पहले पूर्वी लद्दाख में जब चीन की सेना जो है सैन्य अभियान के अभ्यास के बहाने सीमा पर आती है और उसके बाद जब नहीं हटती है तो भारत और चीन के जो सेना के बीच में तनातनी शुरू होता है और उसके बाद जो है 15 जून को गलवान घाटी में भारत और चीन की सेना के बीच में खूनी झड़प होता है और उस झड़प का नतीजा यह होता है कि करीब 45 चीनी सैनिक मारे जाते हैं और 20 हमारे जो सैनिक हैं वो शहीद होते हैं। और उसके बाद जो है भारत और चीन के बीच के रिश्ते और ज़्यादा खराब होते गए। भारत ने उसी वक्त साफ किया था कि चीन के साथ रिश्ते तब तक सामान्य नहीं हो सकते हैं कि जब तक सरहद पर जो है रिश्ते बेहतर नहीं हो जाए, आपसी विश्वास का माहौल न, न खड़ा हो जाए। और उसका नतीजा ये रहा है कि भारत के जो एक कड़ा रुख जिसको कह सकते हैं और जिस तरह से सेना की निगरानी का जो है चीन आखिरकार जो तैयार हुआ। और अब जो स्थिति है कि दो जगहों पर खासतौर पर बात करें Depsang और डेमचौक में तकरीबन 90 से पंचानवे फीसदी जो है Disengagement, यानी जो सेनाएं जो हैं जो आगे बढ़ी थी अब वो पीछे हटनी शुरू हो गई, यानी दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने नहीं है। कल तक का डेडलाइन है और उम्मीद ये की जानी चाहिए कि मंगलवार को जो है इस बात का आधिकारिक तौर पर ऐलान हो जाएगा कि Disengagement का काम हो गया है Depsang और डेमचौक में, यानी दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने नहीं है। इससे पहले आपको बता दें कि जो गलवान की बात करें, हॉट स्प्रिंग, गोगरा और जो की बात करें और पेंगोंग लेक की बात करें, यहाँ Disengagement का काम हो गया है, यानी इन इन चार जगहों पर भी सेनाएं जो है आमने सामने नहीं है। Disengagement का काम अगर जब खत्म हो जाएगा उसके बाद दोनों देशों की सेनाएं साझे तौर पर वेरिफिकेशन का काम करेगी कि ये जो Disengagement जो हुआ है, जो पीछे हटी है, या सही तरीके से हुआ है चाहे नहीं हुआ है, कहीं कोई इस तरह के गलतफहमी वाली बात नहीं है। और जब सत्यापन का काम हो पाएगा, सत्यापन का काम केवल जमीनी स्तर पर नहीं होगा बल्कि हवाई स्तर पर होगा, बाकायदा निगरानी भी रखी जाएगी जो घटनाओं को, और उसके बाद जो है फिर पेट्रोलिंग स्टार्ट होगी दोनों देशों की सेना की। और जो पेट्रोलिंग जो स्टार्ट होगी वो अप्रैल 2020 से पहले वाले जो स्टेज में जहां तक हमारी सेना जाती थी और जहां तक चीन की सेना जाती थी, दोनों होगा। और ये महीने में संभवतः दो बार होगा।
जी।
और जो नंबर जो है जवान का चौदह चौदह से पंद्रह के आसपास एक अफसर होंगे, एक जेसीओ होंगे, साहबान होंगे।
जी।
और जिस तरह के पहले पेट्रोलिंग होती थी कुछ वैसा ही पेट्रोलिंग होगा। और उसके बाद आपको बता दें कि Disengagement के बाद का जो प्रोसेस होगा डिस्कलेशन होगा। डिस्कलेशन का मतलब ये होता है कि सेनाएं जो है जो आमने सामने नहीं है थोड़ा और पीछे हट जाएगी और उसके बाद जो है डी इंडक्शन का प्रोसेस होगा।
जी।
डी इंडक्शन का मतलब ये होता है कि जब सेना का जमावड़ा शुरू हुआ, जब चीन के सेना ने वहां अपने तैनात किए, अपने नंबर बढ़ाए, उसके बाद भारत ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए अपने वहां नंबर बढ़ाए। तो धीरे धीरे उम्मीद की जानी चाहिए कि शुरुआत बहुत अच्छी हुई है। न केवल Depsang में, डेमचौक में, गोगरा, हॉट स्प्रिंग, गलवान और जो बाकी जगह हैं वहां भी तनाव धीरे धीरे घटेगा और पहले वाली स्थिति बहाल होगी। लेकिन इस सारे घटनाक्रम में जानकार का मानना है कि बहुत करीबी से इसको नज़र रखने की ज़रूरत है, बहुत सावधानी से रखने की ज़रूरत है, सतर्क रहने की ज़रूरत है, क्योंकि चीन का जो पिछला इतिहास रहा है वो बहुत अच्छा नहीं रहा है।
जी जी जी।
लेकिन उम्मीद की जानी चाहिए कि जिस तरह से भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मिले और शी जिनपिंग के से बातचीत हुई है, चीन जो अपना वादा किया है उसे ज़मीन पर ज़रूर निभाएगा।
जी राजीव, इस पूरी जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो शुरुआत अच्छी हुई है पूर्वी लद्दाख में LAC पर सीमा विवाद से दो जगहों पर जो स्थिति बनी हुई थी वो बहाल होने जा रही है और Depsang और Demchok में करीब 80 से 90 फीसदी जो है पीछे हटने का काम पूरा हो चुका है।